हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज है हमारे क्लास का पार्ट टेन। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ hair colour को कैसे डिपॉजिट करना है। ड्राई बालों पे डिपॉजिट करें या वेट बालों पे डिपॉजिट करें, तो आप दोनों बालों पे डिपॉजिट कर सकते हो। आप ड्राई बालों पे भी डिपॉजिट कर सकते हो, वेट बालों पे भी डिपॉजिट कर सकते हो। बट क्लाइंट की आपको रिक्वायरमेंट को देखना है, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है। तो आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस पूरी वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आपको hair colour को कैसे डिपॉजिट करना है, वेट बालों पे कब डिपॉजिट करना है, ड्राई बालों पे कब डिपॉजिट करना है, कौन से वॉल्यूम से डिपॉजिट करना है। तो ये सारी वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा हमारा how to deposit colour. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं डिपॉजिट होता क्या है। डिपॉजिट का मतलब होता है लाइट से डार्क पे जाना। जब लाइट बाल होते हैं उसको आप डार्क कलर करते हो तो वो होता है हमारा डिपॉजिट। जब आप बालों पे ब्लीच करते हो, ब्लीच करने के बाद आप कलर को डिपॉजिट करते हो तो उसको हम कहते हैं डिपॉजिट। ज़्यादातर ये डिपॉजिट हम ब्लॉन्ड hair पे करते हैं। जब पहले हम ब्लॉन्ड करते हैं और उसके बाद हम कलर को डिपॉजिट करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं वॉल्यूम कौन कौन से होते हैं। Ten volume, twenty volume, thirty volume, forty volume. Volume मतलब developer, developer की बात कर रहा हूँ, इसको हम वॉल्यूम भी कह सकते हैं। तो colour deposit के लिए हमें टेन और ट्वेंटी वॉल्यूम को हमें लेना पड़ता है, ठीक है। आप टेन वॉल्यूम भी ले सकते हो और ट्वेंटी वॉल्यूम भी ले सकते हो। और बाकी के जो थर्टी और फोर्टी वॉल्यूम होता है ये हमारा लिफ्टिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। टेन वॉल्यूम हमारा zero to one level lifting करता है, twenty volume one to two level lifting करता है, थर्टी वॉल्यूम टू से थ्री लेवल लिफ्टिंग करता है और फोर्टी वॉल्यूम हमारा three to four level lifting करता है। मतलब आपका जो developer होता है वो लास्ट तीन से चार लेवल लिफ्टिंग करता है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं हमारे जो नेचुरल hair होते हैं। तो नेचुरल hair हमारे एक से लेके दस तक होते हैं। नेचुरल hair की बात कर रहा हूँ। अगर क्लाइंट के चार नंबर के hair हैं और क्लाइंट को चाहिए नाइन नंबर का hair, है, क्लाइंट के चार नंबर के hair है, क्लाइंट को नाइन नंबर का hair चाहिए, तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, पहले आपको ब्लीच यूज़ करनी पड़ेगी। ब्लीच मतलब ब्लोंडर यूज़ करना पड़ेगा आपको, क्योंकि यहाँ पर आप एक दो तीन चार पाँच, पाँच लेवल आप लिफ्टिंग का काम कर रहे हो और चार नंबर के hair है, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, ब्लोंडर यूज़ करना पड़ता है। तो ब्लोंडर यूज़ करने से आपका सात लेवल तक आपका ब्लोंडर लिफ्टिंग करता है, ठीक है। तो आपका लिफ्टिंग सात लेवल तक करता है ब्लोंडर। तो आपने क्या करा, चार नंबर के बालों पे ब्लोंडर यूज़ करके आपने नाइन नंबर पे लेके चले गए। तो नाइन नंबर पे ले जाने के बाद ब्लोंडर कोई कलर नहीं है, ठीक है। ब्लोंडर का काम होता है आपका जो नेचुरल पिगमेंट होता है उसको निकालना, ठीक है। कलर का काम अब होगा, कलर ट्यूब जो होती है उसको आपको 10 वॉल्यूम या 20 वॉल्यूम, अब दोनों में से कोई भी वॉल्यूम ले सकते हो, दोनों हमारे डिपॉजिट के लिए यूज़ होता है। बट अगर आपके पास 10 वॉल्यूम है तो आप 10 वॉल्यूम ही लो, अगर आपके पास 20 वॉल्यूम नहीं है, जब आप टेन ट्वेंटी वॉल्यूम नहीं है तो आप 10 वॉल्यूम ले सकते हो, या फिर आपके पास 10 वॉल्यूम नहीं है तो आप 20 वॉल्यूम ले सकते हो, ठीक है। तो दोनों में से आप कोई सा भी वॉल्यूम ले सकते हो। तो अब आपको क्या करना है, 9 नंबर पे ले जाने के बाद अब आपको कलर ट्यूब डिपॉजिट करनी है। आपने जैसे 9.1 कलर ट्यूब्स ली और उसके बाद आपने डेवलपर यूज़ किया, डेवलपर आपने 10 वॉल्यूम डेवलपर यूज़ किया है, ठीक है। तो आपको मिक्सिंग रेशियो मैंने सारा कुछ बता चुका हूँ मैं। अब हम मिक्सिंग रेशियो की बात नहीं करेंगे, हम डिपॉजिट की बात करेंगे। आपको ड्राई बालों पे डिपॉजिट करना है या वेट बालों पे करना है, पहले हम डिपॉजिट को समझ लेते हैं, ठीक है। तो आपने 9 नंबर पे ब्लीच करने के बाद आपने क्या किया, 9.1 को आपने प्लस 10 वॉल्यूम से कलर को डिपॉजिट कर दिया, ठीक है। अब आपने क्या किया है, इसको डिपॉजिट किया है, इसको हम कहते हैं डिपॉजिट। 9.1 मैं क्यों ले रहा हूँ कि ताकि आपकी 9 नंबर पे जो भी ऑरेंज टोन होगी हल्की फुल्की वो भी कट हो जाए, ठीक है, और प्रॉपर 9 नंबर कलर आ जाए। तो ये होता है हमारा डिपॉजिट, मतलब आपने पहले ब्लीच की, ब्लीच करने के बाद आपने hair colour को डिपॉजिट कर दिया, तो इसको हम कहते हैं डिपॉजिट। तो मैं कुछ शेप बना रहा हूँ हेड के, तो उसकी हेल्प से मैं आप लोगों को समझाऊंगा। तो मैं यहाँ पर बना देता हूँ एक शेप। तो ये क्लाइंट का हेड है और ये hair है, ठीक है। तो यहाँ से मैं थोड़ा रफ कर रहा हूँ तो आप समझ जाना। 10 वॉल्यूम और 20 वॉल्यूम को मैं रहने देता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक हेड बना रहा हूँ। देखो अब क्लाइंट आपके पास आता है, क्लाइंट की डिमांड है कि मुझे ग्लोबल कलर चाहिए। ग्लोबल कलर का मतलब क्या होता है, पूरे बालों पे कलर करना। याले जो क्लाइंट के hair है ये 4 नंबर के hair है। क्लाइंट के कितने नंबर के hair? 4 नंबर के hair है। क्लाइंट को ग्लोबल कलर चाहिए और क्लाइंट को ग्लोबल कलर भी 9 नंबर तक का चाहिए, मतलब 9 नंबर, मतलब आप 5 लेवल लिफ्टिंग का काम करने वाले हो, ठीक है। तो 9 नंबर पे आप लिफ्टिंग करने के लिए आपको यहाँ पर ब्लोंडर यूज़ करना पड़ेगा। तो ब्लोंडर को आप चाहे 30 वॉल्यूम से करें चाहे 20 वॉल्यूम से करें, तो आपको ब्लोंडर यूज़ करना है। और मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कैसे आपको 20 वॉल्यूम से ब्लोंडर यूज़ करा है, तो मेरी वीडियोस देख लेना, ठीक है। तो आपको पूरे बालों पे क्या करना है, 9 नंबर पे लेके जाने हैं। तो 9 नंबर पे लेके जाने के बाद अब आप क्या करोगे, 10 वॉल्यूम या 20 वॉल्यूम, 10 वॉल्यूम या 20 वॉल्यूम से आप 9.1 प्लस developer, ठीक है, आप इन दोनों को मिक्स करके आप बालों पे लगाओगे तो यहाँ पर आप ड्राई बालों पे डिपॉजिट कर सकते हो, ठीक है। ड्राई बालों पे क्यों डिपॉजिट कर सकते हो, यहाँ पर आपके जो क्लाइंट के 4 नंबर के hair थे वो कंप्लीट आपने 9 नंबर पे लेके जा चुके हो, मतलब अब क्लाइंट के एक भी बाल 4 नंबर के नहीं है, आपने ग्लोबल कलर चाहिए किया है ना। तो यहाँ पर आप ड्राई बालों पे डिपॉजिट कर सकते हो और ड्राई बालों पे जब आप डिपॉजिट करते हो तो रिजल्ट अच्छा आता है। तो टाइमिंग जो होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा 30 मिनट होगा और कम से कम 20 मिनट होगा, मतलब आपको बालों पे 20 से 30 मिनट तक आपको बालों पे रखना है कलर को, ठीक है। उसके बाद आपको रिंस करना है। तो ये, आ, ये तो था आपका ग्लोबल कलर जिस पे आपको ड्राई बालों पे डिपॉजिट करना है। तो अब हम देखते हैं वेट बालों पे कब डिपॉजिट करना है। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, हम यहाँ पर ले लेते हैं 9.1 को ही, ठीक है। 9.1 को हम ले लेते हैं 20 वॉल्यूम से। तो यहाँ भी आपने 20 वॉल्यूम यूज किया था, अब यहाँ भी आप 20 वॉल्यूम यूज कर रहे हो, बट यहाँ पर आपने ब्लीच यूज नहीं करी, यहाँ पर आप डायरेक्ट कलर कर रहे हो। मतलब 4 नंबर के क्लाइंट के hair है, आपने 9.1 को 20 वॉल्यूम से डायरेक्ट कलर कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो 20 वॉल्यूम होता है ये हमारा एक लेवल लिफ्टिंग करता है, तो एक लेवल लिफ्टिंग कर दिया। और जो ये 9.1 है या फिर 9 नंबर 10 नंबर, जो भी हमारे लाइट कलर होते हैं 9 10 11 12, ये हमारे हाई लिफ्टिंग कलर ट्यूब्स होते हैं। मतलब ये जो कलर ट्यूब्स होती है खुद से भी एक लेवल लिफ्टिंग करती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, एक लेवल लिफ्टिंग हो रहा है। कलर ये ब्लोंडर सॉरी डेवलपर का लिफ्टिंग है, ये हमारा कलर ट्यूब्स का लिफ्टिंग है, मतलब टोटल मिला के 2 लेवल लिफ्टिंग कर रहा है। यहाँ पर 4 नंबर के hair आपके 6 नंबर पे चले जाएंगे ड्राई बालों पे, ठीक है। ड्राई बालों पे अगर आप डिपॉजिट करोगे 4 नंबर hair को, आपके 6 नंबर पे चले जाएंगे। तो यहाँ पर हमें समझ आता है कि यहाँ पर अगर आपने हाईलाइटिंग करी, हाईलाइटिंग में क्या करते हो आप, आप एक सेक्शन को फॉइल बांधते हो और एक सेक्शन को छोड़ देते हो। मतलब आपको आधे बालों पे फॉइल बांधना होता है और आधे बालों को ऐसे ही छोड़ देते हो। मतलब आधे बाल 4 नंबर के hair है और आधे बाल क्लाइंट के 9 नंबर के hair पहुंच चुके हैं। मतलब आपके क्लाइंट के 4 नंबर के hair थे, उनको 9 नंबर की हाईलाइटिंग करनी थी, ठीक है। 9 नंबर की क्या, क्या करनी थी, उनकी हाईलाइटिंग करनी थी। आपने 4 नंबर के hair पे हाईलाइटिंग की, फॉइल पेपर बांधा और 9 नंबर पे आप लेके चले गए। यहाँ पर आपको देखना है क्लाइंट को बेस चेंज करवाना है या नहीं। अगर क्लाइंट को बेस चेंज करवाना है, मतलब 4 नंबर के जो क्लाइंट के hair थे वो भी चेंज करवाना है, तो आप ड्राई बालों पे डिपॉजिट करोगे, उस टाइम आप वेट बालों पे डिपॉजिट नहीं करोगे। अगर क्लाइंट को सिर्फ हाईलाइटिंग वाले बालों को चेंज करवाना है, जो उनके चार नंबर के hair थे वो वैसे के वैसे ही रहने चाहिए, तो आप वेट बालों पे डिपॉजिट करोगे, गीले बालों पे डिपॉजिट करोगे। गीले बालों आपको क्यों रखने हैं? ताकि आपका जो चार नंबर का hair है, जो नेचुरल जो hair है, उस पर गलती से भी कलर ना जाए। वेट बालों पे colour deposit नहीं होता, सिर्फ वहीं पर ही डिपॉजिट होगा जो ब्लोंडर वाले hair है, ठीक है। तो आप ड्राई बालों पे भी डिपॉजिट कर सकते हो, वेट बालों पे भी डिपॉजिट कर सकते हो। आपको क्लाइंट की रिक्वायरमेंट देखने, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है। तो आज का हमारा यही टॉपिक था, hair colour को कैसे डिपॉजिट करें, वेट बालों पे डिपॉजिट करें या ड्राई बालों पे डिपॉजिट करें। तो आगे भी हमारी बहुत सारी वीडियोस आ रही है, अगर आपने हमारी वीडियोस को लाइक नहीं किया तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी के लिए बाय।